नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस लेक्चर के अंदर। और इस लेक्चर के अंदर हम जानेंगे उन लोगों की विशेषताएं या कैरेक्टरिस्टिक्स जिनका जन्म किसी भी महीने की 11 तारीख को हुआ है। हम इस समय Driver को और या मूलांक को काफ़ी डिटेल में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और उसी के अंदर हम दो नंबर न्यूमरोलॉजी के अंदर अब उसके अंदर date of birth के अंदर जा रहे हैं जानने के लिए कि इनका individually as a compound number क्या मतलब होता है। तो आइए जानते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जुड़ा है सन और सन के कॉम्बिनेशन से, एक और एक मतलब सन और दो। अब इस तरह के जातक के अंदर दोनों सन की क्वालिटीज 50-50% है। आप जानते होंगे हमने किस तरह से इसको किस तरह से हमने इसको डिवाइड किया था। ये 25%, ये 25% अगर कंपाउंड नंबर है, दोनों का मिला के बन गया 50% और ये अकेला 50% जो है वो आ जाता है। तो ये टोटल 50-50 बन जाता है, इसका मतलब 100% हो जाता है। आप समझ सकते हैं जैसे कि ये तराजू है, अब उस तराजू के अंदर यहाँ पे भी 50 होना चाहिए, यहाँ पे भी 50 होना चाहिए। तो इस तरह से ये 25, ये 25 और फिर ये 50, तो 25, 25, 50, 50 is equal to 50। तो इस जातक के अंदर, इस बंदे के अंदर जिसका 11 को जन्म दिन मनाया जाता है, उसमें दोनों 50-50% की क्वालिटीज हम कह सकते हैं कि हो सकती है। ये 60-40 भी हो सकता है, ये कोई पर्टिकुलर रूल नहीं है, लेकिन स्टिल एक चीज को समझने के लिए हमने इसको यहां पर इस तरह से बताया है। अब 11 नंबर जो है वो एक मास्टर नंबर भी है। मास्टर नंबर से हमारा क्या मतलब है? सब 1 से 9 नंबर तक तो जो नंबर हैं वो हैं, उसके अलावा कुछ नंबर आते हैं जो कि मास्टर नंबर की श्रेणी में रखे गए हैं। उसके बारे में आपको डिटेल के अंदर अपने लेक्चर्स के अंदर पता चलेगा। कई लोग कहते हैं 11, 22, 33 और कई लोग कहते हैं 11, 22, 33 और 44 भी है। इस इस कोर्स के हिसाब से हमने 11, 22 और 33 को दिखाया है। अगर आप पाइथागोरियन देखेंगे तो उसके अंदर डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन इस कोर्स के अंदर हमने 11, 22 और 33 को एज आ आपको मास्टर नंबर बताया, जो कि अगले लेक्चर्स के अंदर आएगा। और इसको और डिटेलिंग के अंदर हमने उसके अंदर कवर किया है कि इस तरह के लोगों की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। आइए general characteristics of people born in on 11th को एक बार देख लेते हैं। अब इन तरह के लोगों के अंदर काफ़ी मल्टीपल आइडियाज होते हैं, मगर दिक्कत इनके साथ क्या होती है कि ये एग्जीक्यूशन जो है वो ठीक तरह से नहीं कर पाते हैं, है ना। तो आइडियाज हैं लेकिन एग्जीक्यूशन नहीं है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि वो आइडियाज एग्जीक्यूट ही नहीं होंगे अगर हमारे पास सिर्फ आइडियाज हैं तो। Highly intuitive, emotion driven people, है ना, अत्यधिक सहज और भावना से प्रेरित लोग होते हैं। अब कभी-कभी क्या होता है कि नर्वस फील करते हैं और इस नर्वसनेस फील करने के वजह से, महसूस करने की वजह से इनके जो लक्ष्य हैं उन पर पूरी तरह से ये नहीं पहुंच पाते हैं। They are not able to achieve those goals क्योंकि नर्वसनेस जो है वो ये फील करते हैं। अब they have a tendency to make other excited, उनमें दूसरों को उत्साहित करने की प्रवृत्ति होती है। ठीक है, आप देखेंगे कि दूसरों को बहुत ज्यादा मोटिवेट कर देते हैं ये लोग, और जो खुद नहीं कर सकते लेकिन दूसरों से, दूसरों को मोटिवेट करके ये लोग जो हैं वो काम करवा सकते हैं, दूसरों को इंस्पायर करते हैं, प्रेरित करते हैं। अच्छा, इन लोगों के अंदर एक स्पिरिचुअल साइड है, धार्मिक जो है व्यक्ति, आध्यात्मिक पक्ष है और धार्मिक हो सकते हैं ये लोग, स्पिरिचुअल हो सकते हैं 11 नंबर वाले। अब क्योंकि अच्छा भगवान ने इनको माइंड दिया है तो इस तरह के लोग जो हैं वो एनालिटिकल भी बहुत होते हैं, है ना। विश्लेषणात् विश्लेषणात्मक काम जो है वो इनसे काफी अच्छा कराया जा सकता है। जैसे हम पहले बात कर चुके हैं कि कर सोचते हैं लेकिन एग्जीक्यूशन कम है, उसी तरह से ड्रीमर बहुत हैं, ड्रीम्स बहुत बनाएंगे लेकिन वही दिक्कत है कि काम करना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अच्छे प्लानर हैं और गुड लिसनर्स हैं, लोग भी इनकी बात अच्छे से सुनेंगे और ये जिसको बात सुना रहे होंगे और लोग भी इनकी बात सुनेंगे और ये भी लोगों की बात बहुत अच्छे तरीके से सुनेंगे। तो लिसनर भी अच्छे हैं और चीज़ों को जो है वो बड़ी अच्छी से प्लान भी कर सकते हैं। कमी कमी सबसे बड़ी दो नंबर की जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में हमने देखा वो इनके ऊपर भी लागू होती है कि कॉन्फिडेंस की जो है वो कमी इनके अंदर कहीं ना कहीं किसी ना किसी फेज के अंदर ज़रूर दिखती है। मूड स्विंग्स होते हैं, नर्वस फील कर सकते हैं और इन दोनों चीज़ों की वजह से अपने लक्ष्य की तरफ जाना, जो इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो इनके गोल्स हैं, वो पूरे करने में इनको दिक्कत होती है, इनके उद्देश्यों को पूरा करने में इनको मुश्किल होती है। अच्छा, पब्लिक के अंदर जो जनरल इमेज है इनकी काफ़ी अच्छी होती है, सार्वजनिक रूप से इनकी छवि जो है वो काफ़ी बढ़िया होती है, भगवान को मानने वाले होते हैं, परमात्मा पे विश्वास करने वाले होते हैं और भगवान से डरते हैं, भगवान से भय भी होता है इन लोगों को और भगवान को काफ़ी मानने वाले भी होते हैं। आइए देख लेते हैं कि वो कौन से लोग हैं जिनका जन्म जो है वो 11 तारीख को हुआ है किसी भी महीने की। वो हैं अमिताभ बच्चन, जिनका जन्म हुआ है 11/10/1942 और उसके अलावा हैं दिलीप कुमार, दिलीप कुमार जिनका जन्म हुआ है 11/12/1922। फिर मालिना, माला सिन्हा, ये भी एक अभिनेत्री रह चुकी हैं, इनका जन्म हुआ है 11/11/1936।
और फिर आता है सुनील शेट्टी जिनका जन्म हुआ है 11 आठ 1961। अभी हम ये भी देखेंगे कि मास्टर नंबर्स अगर आपके पास हैं आगे वाली लाइफ, आगे वाली उसके अंदर, तो उसके क्या पॉजिटिव इफेक्ट्स होते हैं और क्या नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं, और कब वो पॉजिटिव इफेक्ट्स चार्ज्ड होते हैं और कब वो पॉजिटिव इफेक्ट्स जो हैं, नेगेटिव इफेक्ट्स जो हैं वो चार्ज्ड होते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको समझ नहीं आया हो तो दोबारा देख लीजिए, नहीं तो मैं आपको मिलूंगा अब अपने अगले लेक्चर के अंदर। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में।